मेरे बेस्ट 10 ट्रिक्स एंड टिप्स जो मैं फॉलो करता हूं रांग पुश करते वे आप लोग की थोड़ी सी हेल्प हो पाए शायदे ट्रिक्स आपके लिए काम करें और मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे नीचे कमेंट करके बात बताएंगे तो और अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेर करना मत भूलिएगा शुरू करते हम पहली टिप के साथ विच इस कि चाहे कुछ भी हो जाए फर्स वीक में डू नाट पुश इन वीक वन और सीजन स्टार्ट गाइस फर्स वीक में या जैसी सीजन शुरू होता है जितने भी अल्ट्रा प्रोस जादू गरू को आप जानते हैं या जिनके बादे में आपने सुना हैं वो या तो खुद पुश कर रहे होते हैं या वो किसी को पुश करवा रहे होते हैं इस टाइम में आप पुश करोगे क्योंकि आप एक genuine player हो कुछ नहीं होगा बस आपको बेकार में मरना frustration और irritation मिलेगा as a reward push नहीं हो पाएगा अगली tip की तरफ बढ़ते हैं no randoms take help guys बहुत serious tip है कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो ace lobby या crown lobby में solo versus squad rank pushing के time पे squads confirm कर पाए और chicken dinner ले पाए कोई फाइदा नहीं होने वाला क्यों वो मैं आपको आगे बताऊंगा इससे अच्छा अपना एक squad या अपना duo confirm करो उनके साथ push करो लोग ढूंडो जो आपकी तरह push करना चाहते हैं नहीं मिलते please join my discord server link description में मैं आपको help करूंगा मेरी team आपको help करेगी players ढूंडने में अगली tip की तरह बढ़ते हैं loot up first no hot drops guys hot drops की definition rank pushing के time पे बहुत जादा बदल जाती है ठीक है जितनी major cities आप जानते हैं वहाँ पे एक से दो squads तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे और crates की तो पूछो ही मत वहाँ पे वही लोग आएंगे जो उस area के बारे में पहुत जादा confident है plus hot drops पे 50% किसमत का खेल होता है किसको gun पहले मिलेगी किसको armor मिलेगा किसको क्या loot मिलेगी और कौन किसको मारेगा अगर आप luck पे अपना you know drop choose कर रहे हो तो फिर आपका 50% luck पे ही होगा rank push भी आप conqueror पहुचोगे या नहीं ये luck पे depend करेगा please do not do that avoid करो hot drops next tip पे आते हैं start on the edges, end in the center मैं आपको इसको थोड़ा briefly explain कर देता हूँ जब भी plane travel कर रहा होता है एक line पे travel करता है आपका focus होना चाहिए कि आप जितना दूर हो सके उतना दूर उतरें उस line से क्योंकि वहाँ ज़्यादा लोग नहीं पहुच पाएंगे और जब आप land करते हैं तो location चुन के मेरी पिछले tip की तरह सोच के देखें उसके बाद जाके अपना armor लें guns लें उसके बाद आप safe खेलते हो या aggressive वो आपके gameplay style पर depend करता है मगर at least आपके बाद वो चीज़े हैं जो आपको defend और आपके aggression के लिए काम आएंगी ठीक है तो please avoid anything जहाँ पे आपको loot ही ना मिले hot drops बिलकुल नहीं ठीक है एक बार minus हुए तो 4 game लगेंगे सिर्फ उसको recover करने के लिए तो push तो आप क्या ही करोगे अगली tip है do not camp guys kills matter करते हैं शुरू शुरू में आपको kills नहीं matter करेंगे इतने ज़ादा आप अगर platinum पे हो, diamond पे हो या crown पे हो आप plus 15, plus 20, plus 25 वैसे भी होगे ठीक है जब तक आपको chicken dinner मिल रहा है मगर जैसे ही आप crown से उपर जाते हो rank pushing के time जो कि बहुत aggressive push होगा तब आपको points मिलने कम हो जाएंगे मैं आपको अपना example देता हूँ मैं ace पहुँच चुका था, conqueror push कर रहा था मुझे 5-7 kills लेने के बावजूद chicken dinner पे सिर्फ plus 5 या plus 6 मिलते दे जबकि अगर मैं kills करता था 10-15 तो मुझे plus 10-15 का points मिलते दे and guys conqueror push पे 2-3 points से भी 50-50 rank बढ़ती है एक साथ तो please do not take that risk focus on your goal goal आपका conqueror पहुँचना है अब मैं आपको बताता हूँ कि कौनसी चीज़ आप क्या gameplay बर्बाद कर सकती है पहली tip उड़ता तीर मत लेना यार अगर दो squad लड़ रहे हैं तीन squad लड़ रहे हैं दो लोग लड़ रहे हैं अगर आप kill confirm कर सकते हो तो आप जरूर shot लो अगर नहीं confirm कर सकते हैं तो सब की attention अपने उपर मतला आओ ताकि सब अपनी fight छोड़ के आपको मारना पहले शुरू करें ऐसा काम बिलकुल नहीं करना है अगली tip यह है कि best strategy अपनी follow करो मैंने hunt airdrops लिखा है क्योंकि that is my best strategy मेरी best strategy में बहुत simple सा तरीका है कि मैं अपने आपको airdrop जो आने वाला होता है से distance पर position करता हूँ distance पर position करने के बाद मैं वहाँ check करता हूँ कि कोई आ रहा है या नहीं मुझे kills भी मिलते हैं और level 3 armor के साथ drop guns भी मिलती है अगर कोई नहीं आ रहा आप दूर से काम कर रहे हो चलता है यार आपको level 3 armor और drop guns तो मिल रहे हैं ना इत विल ओनली में यू यू और स्टोंगर तो डेफिनिटली फॉलो दिस प्लीज दू नट फोकस अन यूर केड़ी गाई यह बहुत इंपोर्टन टिप है आपने शुरू में देखा होगा आपको यह लग रहा होगा कि हम भी जाएंगे ऐसा मत करना जब तक आप चिकन डिनर पर फोकस कर रहे हो और आप चिकन डिनर कर रहे हो ओके तब तक क्योंकि आपकी डेफ नहीं हुई है तो वो किल्स डिरेक्ली आपकी केड़ी में जुडएंगे मगर अगर आप केड़ी के बीचे भागोगे अग्रेसिव खेलोगे जहां आप अपना 50% किल्स लेने का चांस बढ़ा रहे हो 50% मरने का भी चांस बढ़ा रहे हो तो स्टाट्स मिंटेन करने के चकर में आपके टियर और आपकी रैंक बहुत जादा सफर कर सकती है तो बहु तक फ़ भी गल्ती होईगी मगर इस चक्कर में अपना नेक्स्ट गेम प्लीज बिल्कूल भी प्रेशर में मत निकालना क्योंकि अगर आप प्रेशर में निकाल जाओ मैं आपको गैरेंटी दे रहों आप गलत मूव लोगे गलत डिसीजन लोगे और आपका एक गलत मिले अब बढ़ते हैं हम सबसे इंपोर्टन टिप गाईस कुछ भी हो जाए अगर आपने एक बार पुछ शुरू कर दिया टाइम निकालो दिन में वाश्रूम ब्रेक्स खाना वगरा सब कुछ ऑन दे गेम करो मगर चाहे जो करना पड़े करो मगर गिव अब मत करना गिव अब करना बहुत असान होता है अपने डिसिजन पर टिके रहना बहुत मुश्किल कॉंकरर जाना है मतलब जाना है I hope आपको यह वीडियो पसंद आए Please don't forget to subscribe